ओम स्री गणेशाय नमा दोस्तों ओम गणपती समधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने बाले हैं 8 सितंबर बुद्धवार आज के मिथुन रासी फल के बारे में आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान देना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और विवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्मून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोटिफीसन की बेल को भी दमाएं जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्मून वीडियो पहुँच सके तो चली दोस्तो बात कर लेतें कैसा रहीगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या पोजीटिव रहने वाला है आप अपना लक्षे निर्धारित करने के लिए कोई नई योजना बनाएंगे जिया दोस्तो थोड़ी सी महनत करके आप अपने लक्षे को आसानी से प्राप कर लेंगे आपके आर्थिक इस्तिती में सुधार होगा वेफसाई कारियों के लिया से दिन बहतर रहेगा आप हर कारियों को देहरिया और समन्दारी से पूरा कर लेंगे आपिस में बहतर तालमेल बना रहेगा जिया दोस्तो, आफिस का बड़िया माहुल आपको खुश कर देगा, आपकी मेहनत रंग लाएगी, अचानक नए शुरूतों से धनका आगमन होगा, किसी पुराने मित्र से मिलकर आपका मन अती प्रसन्न होगा, आपके सभी काम बनते नजर आएगे जिया दोस्तो, आज कोई सुब समाचार मिलेगा, पारवरिक मामलों को लेकर आपको थोड़ी रहात मिलेगी, भाई भेनों के साथ आपके रिष्टे बहतर होंगे, जीवन साथी आपकी बातों से प्रभावित हो जाएंगे, बिजिनेस के मामलों में थोड़ा उतार चड़ाओ, होने के पावजूत आपका बिजिरेस अच्छा रहेगा, जीवन दोस्तों, अब कुछ नए काम काज आपके सामने आएंगे, जिनके लिए आपकी मुलाकात कुछ जरूरी लोगों से भी हो सकती है, कोई सुब समचार मिलने से आपका मन प्रसंद रहेगा, जीवन दोस्तों, घरेलु समश्याओ को सांती पूरोग ढंग से सुल जाने में, आप सफल रहेंगे, सरकारी नौकरी से जुड़े लोगों को अच्छी खबर मिलेगी, उच्छ अधिकारियों से सयोग मिलेगा, घर परिवार में इस्तिती अनुकूल बनी रहेगी जीवन दोस्तों, परिवार मालों के साथ हसी ख के भी मिलेंगे जीवन दोस्तों, साथी साथ विद्यारती अपनी पृतियों के ताओं में सफलता हसिल करेंगे, अपने माता-पिता के सुवास्त का द्यान रखें, अब आपके सुवास्त समद्धी समस्या है, इस समय समाप्त हो जाएंगी, संतान सुख आपको मिलेगा, घ आपकी लव लाइप कैसी रहेगी, पती और पत्मी के बीच रोमांटिक समद्ध इस्तापित होंगे, इससे आपसे समद्ध बहतर होंगे, जीवन साथी से आपका पूरा-पूरा सहीयोग मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा, जीवन साथी को कोई लाब भी प्राप्त हो सकता है, ज आतों में दर्द की समस्चा परिशान कर सकती है, वर्त्मान परस्चिचों में लापरवाई, बर्दना ठीक नहीं होगा, इसलिए स्वास्त रहने के लिए नियमित योग करें, प्रणायम करें, व्यायम करें और अधिक स्वास्त रहें दोस्तों, आज आप यह उपाए अवश्य करें, भगवान स्री गणेश को हरी दूर्वार पित करें, और मिश्ठान का भोग लगाएं, और 108 बार इस मंत्र का जवाब करें, ओम गंगन पते नमा, ओम गंगन पते नमा, इस पिरकार उपाए करने से आपकी मनो कामना इससे ग पूर्ण हो जाएंगी, दोस्तों, आपको भगवान स्री गणेश का स्रिवात प्राप्तों, कमेंट में जे गणेश अवसे लिखें, धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन सुब और मंगल में हो